जय हिंद, वंदे मातरम। स्वागत है एक बार फिर से आपके अपने भरोसेमंद YouTube channel nursing education news पे। दोस्तों, आज की इस वीडियो में बात करने वाले हैं कि नर्सिंग ऑफिसर की वैकेंसी है जो PGIMER Chandigarh में संगरूर की वैकेंसी रहने वाली, उसके बारे में बहुत इंपॉर्टेंट बात करने वाले हैं कि इसमें एक्सपेक्टेड कट ऑफ क्या रहने वाली है और पिछली कट ऑफ क्या थी, अलग अलग कैटेगरी की हम देखने वाले हैं। फ्रेंड्स, पेपर कैसे अटैम्प्ट करना है आपको और इसमें नेगेटिव मार्किंग पॉइंट पच्चीस मतलब वन बाई फोर्थ क्वेश्चन आपका नेगेटिव मार्किंग होने वाली है। एक सौ पचानवे पोस्ट की टोटल वैकेंसी रहने वाली है। तो फ्रेंड्स, इस वीडियो को लाइक कर दीजिए और साथ ही साथ चैनल पर नए हैं तो इस चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन के नोटिफिकेशन को ऑन जरूर कर लीजिए। टेलीग्राम का लिंक दे रखा है डिस्क्रिप्शन बॉक्स में, उसको ज्वाइन जरूर करें, वहाँ से आपको पीडीएफ भी मिलती रहेगी। चलिए आज का वीडियो स्टार्ट करते हैं। तो सर फ्रेंड्स, सबसे पहले हम हम नोटिफिकेशन को ऑन ओपन कर लेते हैं। तो देखिए फ्रेंड्स, ये स्क्रीन पे आपके नोटिफिकेशन है, बाईस दस दो हज़ार बाईस को नोटिफिकेशन निकाला गया था और इसमें आपकी वैकेंसी है, जो वैकेंसी की डिटेल आपको पहले हम बता देते हैं, आप सभी को पता ही होगा। तो देखिए फ्रेंड्स, नर्सिंग ऑफिसर की वैकेंसी के बारे में बात करने वाले N U R double zero one code है इसका और ये बी ग्रेड में आती है, ग्रुप बी है इसका। वन नाइन्टी फाइव टोटल वैकेंसी है, यू आर की इक्यासी है, एस सी की उनतीस है, एस टी की फोर्टीन, ओ बी सी की फिफ्टी टू, ई डब्ल्यू एस की उन्नीस। तो फ्रेंड्स, क्या कट ऑफ रहने वाली है उसके बारे में बात करेंगे और चार वैकेंसी है जो आउट ऑफ टोटल पोस्ट है पी डब्ल्यू बी डी के लिए रिजर्व रखी गई है। अब आगे बात कर लेते हैं फ्रेंड्स कि हम पहले एग्ज़ाम पैटर्न के बारे में बात करेंगे। तीस तारीख को एग्ज़ाम एडमिट कार्ड आप अपना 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 देख चुके होंगे। तो फ्रेंड्स, ये है आपका एग्ज़ाम शेड्यूल, एग्जामिनेशन सिलेबस और इसका क्या स्कीम रहेगा। ग्रुप ए में आप नहीं आते हैं, ग्रुप बी और सी में जो भी है उनके लिए नंबर ऑफ क्वेश्चन है सौ आएंगे। ड्यूरेशन आपका हंड्रेड मिनट रहने वाला है, मतलब फ्रेंड्स एक घंटा और चालीस मिनट रहने वाला है। टोटल सौ मार्क्स का पेपर होने वाला है, इंटरव्यू इसमें है नहीं है, टोटल मार्क्स है जो आपका हंड्रेड रहने वाला है। साथ ही साथ फ्रेंड्स, मिनिमम क्वालिफाइंग एग्जामिनेशन में इसमें पास में फोर्टी परसेंट है जो आपका जनरल ई डब्ल्यू एस के लिए एंड थर्टी फाइव है जो एस सी एस टी और ओ बी सी कैटेगरी के लिए रहने वाला है। चालीस परसेंट आपका ई डब्ल्यू एस और जनरल के लिए रहेगा। और साथ ही साथ फ्रेंड्स, इसमें आपकी नेगेटिव मार्किंग होने वाली है और देख सकते हैं ये पेपर आपका इंग्लिश में ही रहने वाला है। इसमें वन मार्क्स पर क्वेश्चन का मिलेगा और there will be negative marking to extent of point two five marks रहने वाला है, मतलब एक बटा चार आपकी नेगेटिव रहने वाली। तो पेपर को सॉल्व कैसे करना है वो हम आपको पहले ही बता देते हैं फ्रेंड्स कि सबसे पहले आपको ज़्यादा हड़बड़ाहट नहीं दिखानी है और जो क्वेश्चन आते हैं कन्फर्म लग रहा है कि आपका ए ऑप्शन राइट है तो ही आप उसको क्लिक करके सेव एंड नेक्स्ट करके आगे बढ़ें। उसको क्लिक करके ज़्यादा टाइम वेस्ट नहीं करना है और एक बार अपना कंप्लीट राउंड वन टू हंड्रेड तक पहुंचना है। इसमें से आप मान के चाले चलिए कि आपका पेपर है जो मान के चले कि इसमें आपने लगभग फोर्टी क्वेश्चन है करेक्ट है जो आपके राइट होने वाले हैं, तो आपने फोर्टी तो कर दी। अब सिक्सटी में दूसरे राउंड में आपको घूमना है और ये पेपर आपको पहला राउंड है जो कंप्लीट करना है फ्रेंड्स से मिनिमम जितना भी कम टाइम लगे उसमें। ऐसा नहीं कि आप इसी में एक घंटा और दस मिनट लगा दे तो फिर आपका सेकंड राउंड में कोई मतलब नहीं रहेगा और हड़बड़ाहट में नेगेटिव होने के चांसेस बहुत ज़्यादा रहते हैं। तो इसमें आपका लगभग फोर्टी फाइव और फिफ्टी फाइव के बीच में आपको पेपर को एक बार वन टू हंड्रेड क्वेश्चन देख लेने। ज़्यादा क्वेश्चन बड़ा है और समझ में नहीं आ रहा तो एक बार में आप उसको स्किप करके आगे चलें। ऐसे करके आपको फोर्टी क्वेश्चन तो आपके पहले राउंड में कंप्लीट है जो लगभग नाइन्टी फाइव एक्यूरेसी के पास एक्यूरेसी के साथ नाइन्टी फाइव परसेंट एक्यूरेसी के साथ में फोर्टी क्वेश्चन अटैम्प्ट किए। मतलब इसमें फ्रेंड्स की एक दो क्वेश्चन मान सकते हैं कि इसमें गलत होने के चांसेस रहते हैं। फिर दूसरे राउंड में फ्रेंड्स जो आपको ऑप्शन नेगलेक्ट करने हैं कि इसमें या फिर ए या फिर दो बी, इन दोनों में से ही लग रहा और दो आपको पहले ही लग रहे हैं कि सी और डी में से नहीं होने वाला, तो इनमें से ऐसे क्वेश्चन आपको मिलेंगे दस से पंद्रह क्वेश्चन जिसमें से आप आराम से इसमें स्कोर कर सकते हैं। पंद्रह से बीस क्वेश्चन आप इसमें आराम से स्कोर कर सकते हैं सेकंड राउंड में। और ये आपको राउंड जो आपका फिफ्टी फाइव मान के चले मैक्सिमम टाइम दिया था, ये जो आपका बीस मिनट में कंप्लीट करना है, जिसमें क्योंकि चालीस क्वेश्चन तो आपने पहले से ऑलरेडी कर रखे हैं और फिर जो साठ क्वेश्चन बचे उनको आपको बीस से पच्चीस मिनट में कर लेना है, जो थोड़ा सा टाइम दे करके, ऐसा नहीं कि इसमें भी ज़्यादा टाइम दो। तो फ्रेंड्स इसमें बीस क्वेश्चन आप इसमें आराम से स्कोर कर सकते हैं, मतलब कि आपका फिफ्टी एट के आसपास क्वेश्चन है जो करेक्ट राइट होने के चांसेस है। अब बात कर लेते हैं फ्रेंड्स, आपको ऐसे ही थर्ड राउंड जो अगर आपका दस से पंद्रह मिनट बचता है तो उसमें से आप जल्दी जल्दी जो नहीं किए हैं उनको और जो किए हैं उनको फ्रेंड्स ना तो आपको वापस से इरेज करना है और ना ही उसको कैंसिल कर देना, कुछ भी मतलब उस क्वेश्चन को ना छेड़े तो ही बेटर रहता है। क्योंकि फ्रेंड्स सेकंड राउंड में आप जब भी दूसरे क्वेश्चन को एक ऑप्शन को डिलीट करके दूसरे को ऑप्शन को राइट करते हैं तो चांसेस रहते हैं कि वो आपका क्वेश्चन गलत होने के चांसेस ज़्यादा रहते हैं, तो उसमें आपको कन्फ्यूज़न नहीं होना है। तो फ्रेंड्स आपका स्कोर इस हिसाब से लगभग 55 से लेकर के 65 तक आपका स्कोर बन सकता है। अब फ्रेंड्स हम कट ऑफ की बात कर लेते हैं। तो फ्रेंड्स अब बात कर लेते हैं कट ऑफ की। कट ऑफ है जो आपकी प्रीवियस कट ऑफ है जो जब चंडीगढ़ में वैकेंसी आई थी दो से तीन साल में पहले, तो उसकी लगभग 65 के आसपास में कट ऑफ थी, जिनके 65 स्कोर था वो क्लियर कर चुका था एग्ज़ाम। तो अब बात कर लेते हैं फ्रेंड्स इसे जो एक सौ पचानवे पोस्ट है उसके बारे में बात कर लेते हैं फ्रेंड्स। इसमें आपकी नर्सिंग ऑफिसर की कट ऑफ क्या रह सकती है, तो इसमें जनरल की बात करें फ्रेंड्स, सबसे पहले यूआर की, यूआर की बात करें फ्रेंड्स, अगर आपका सेफ स्कोर मान ले, मान के चले कि इसमें आपका 58 से लेके 65, मतलब ये सात का डिफरेंस इसलिए लिया कि 60 से भी हो सकता है, 65 और 67 तक भी जा सकती है। प्लस इस माइनस इसमें 2 भी हो सकता है, इसमें भी प्लस माइनस 2 हो सकता है। तो फ्रेंड्स मान के चले कि आप यूआर कैटेगरी में आपका स्कोर 65 है तो आप सेफ स्कोर सेफ जोन में रहने वाले हैं। ओबीसी की बात करें तो ओबीसी की फ्रेंड्स बात करें तो 52 पोस्ट रहने वाली है इसमें, और इसकी कट ऑफ है जो आपका 55 से लेके 60 के आसपास में रहने वाली है ओबीसी की। एससी की बात करें तो एससी की फ्रेंड्स आप 55 तक हैं तो आप सेफ जोन में रहने वाले हैं। एसटी की बात करें तो एसटी में भी आपकी 54 55 के आसपास कट ऑफ रहने वाली है। ईडब्ल्यूएस की बात कर लेते हैं फ्रेंड्स, ईडब्ल्यूएस में पोस्टें भी कम है तो ईडब्ल्यूएस में आप मान के चले 65 cut plus cut off रहने वाली है। तो ये आपकी कट ऑफ की बात होगी फ्रेंड्स। और इसमें वैकेंसी की 3 गुना कैंडिडेट को आगे के लिए बुलाया जाएगा डॉक्यूमेंट वेरिफिकेशन के लिए। वैकेंसी टोटल है 195, तो इसका 3 मल्टीप्लाई में बुलाया जाएगा 300 और नब्बे सत्ताईस दो सौ सत्तर के लगभग आपके देख सकते हैं। 300 तो एक हो गया और 270 एक और 15 दो सौ पचासी, पाँच सौ पचासी जना को आपके डॉक्यूमेंट वेरिफिकेशन के लिए बुलाने वाले हैं। तो फ्रेंड्स काफ़ी अच्छी वैकेंसी है और अपना कॉन्फिडेंस के साथ में इस एग्ज़ाम को क्रैक करें और ज़्यादा नेगेटिव नहीं करना है। तो आपको जो जो क्वेश्चन आते हैं पहले उसी को अटैम्प्ट करें, जिस तरह से मैंने आपको बताए हैं उस हिसाब से आप क्वेश्चन सॉल्व करेंगे तो हड़बड़ाहट नहीं करेंगे तो सबसे बेटर होने वाला। 1 से 100 तक आपको मिनिमम 2 बार घूमना है, मतलब राउंड 1 से 100 तक 2 बार तो आपको राउंड करने ही करने हैं, तो ये आपका पेपर अच्छा जाएगा। नेगेटिव नहीं करना, जो आपको नहीं आ रहा तो उनको छोड़ दीजिए। कट ऑफ जो मैंने बताई है वो ये नहीं कि ये कट ऑफ ही रहने वाली है, इससे कम भी जा सकती है फ्रेंड्स से, क्योंकि पेपर का लेवल अभी पता नहीं चला ना कि 30 तारीख को एग्जाम कैसा होगा, तो उस हिसाब से आपका पेपर का लेवल अगर हार्ड रहता है तो कट ऑफ श्योर है कि आपकी डाउन रहने वाली है। ऐसी अपडेट पाने के लिए चैनल को सब्सक्राइब और वीडियो को लाइक जरूर करें। टेलीग्राम का लिंक दे रखा है डिस्क्रिप्शन बॉक्स में, वहाँ से आप इसको टेलीग्राम को ज्वाइन जरूर कर लें, वहाँ से पीडीएफ और इंपॉर्टेंट न्यूज़ भी मिलती रहेगी। चलिए और भी कोई कन्फ्यूज़न है तो मिलेंगे, कमेंट बॉक्स में कमेंट करके जरूर बताइए। नेक्स्ट वीडियो में मिलते हैं। चलिए थैंक्स।